हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड आज जो है कि बिहार D.El.Ed entrance exam 2024 के लिए कुछ V.V.I question लेके आए हुए हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज की इस क्लासेस को आप सभी कंप्लीट जरूर कवर कर लीजिएगा। इससे पहले जो भी क्लासेस हुआ है प्लेलिस्ट बना दिए हैं, जाके देख लीजिएगा आप सभी। बहुत सारा क्लासेस आप सभी को कवर करवा दिया गया है और क्लासेस आपका रेगुलर यहाँ पर चल रहा है। तो आपसे क्लास को क्या कीजिएगा, प्रॉपर कवर कीजिएगा जब तक आपका एग्जाम खत्म नहीं हो जाता है। कंप्लीट यहाँ तैयारी करवाया जाएगा आप सभी को। और आप सभी के लिए एप्लीकेशन पे भी क्लासेस शुरू कर दिया गया है, जो ज्वाइन करना चाहते हैं जाके ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट तैयारी करवाया जा रहा है, थ्योरी क्लासेस वहाँ चल रहा है। यहाँ पर तो आपको एमसीक्यू मिल रहा है, वहाँ पर थ्योरी क्लासेस आपको दिया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लासेस को। फ्रेंड क्लास को लाइक करके आप शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
पहला क्वेश्चन ये बन रहा कि संविधान सभा द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया, यानी कि अपनाया गया। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। देखिए उद्देश्य प्रस्ताव को अपनाने की अगर बात किया जाए तो 22 जनवरी 1947 को अपनाया गया, ध्यान रखिएगा। पर रखा गया था कब उद्देश्य प्रस्ताव को, तो 13 दिसंबर 1946 को रखा गया था। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ध्यान रखिएगा। और अपनाया गया 22 जनवरी 1947 को। अगला है मणिपुर की राजधानी क्या है? चलिए बताएंगे फ्रेंड आप सभी, मणिपुर की जो राजधानी है वो क्या है? इम्फाल है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएंगे। याद रहेगा आप सभी को। आपसे बताइएगा मिजोरम की राजधानी कहाँ है? कोहिमा किसकी राजधानी है? तो नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। दिसपुर किसकी है? असम की राजधानी दिसपुर है। ईटानगर किसकी है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? ईटानगर। अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसने कार्य किया? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे आप सभी। ये किसने कार्य किया था? बी एन राव ने। जो भी ऑप्शन में ए को टिक करें आंसर को मैच कर लीजिएगा आप सभी, एक करेक्ट आंसर है बी एन राव ने किया था। अगला क्वेश्चन है पंचायती राज व्यवस्था किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन में बी हो जाएंगे, स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। जो भी ऑप्शन में बी को टिक करें आंसर को मैच कर लीजिएगा, बी करेक्ट आंसर है। पंचायती राज व्यवस्था जो संबंधित है फ्रेंड वो किससे है? स्थानीय स्वशासन से है। अगला क्वेश्चन है उस सुल्तान का नाम बताइए जिसे उसकी उदारता के लिए लाख बख्श के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि लाखों का दान करने वाला भी कहा जाता है। उस सुल्तान का नाम क्या है? चलिए क्वेश्चन फाइव के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। क्या है उस सुल्तान का नाम? कुतुबुद्दीन ऐबक है, ध्यान रखिएगा आप सभी। इन्हें लाख बख्श यानी कि लाखों का दान करने वाला भी कहा जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी 1206 ईस्वी में, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है? चलिए बताएंगे इनमें से कौन सा जो है कि फ्रेंड नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है।
नाभिकीय ऊर्जा जो है फ्रेंड ये नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है, जबकि क्या है सौर ऊर्जा हो गया, उसके बाद जो कि पवन ऊर्जा या जल विद्युत ऊर्जा, ये सभी क्या है आपका नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत है, जबकि नाभिकीय ऊर्जा ये नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है, यानी कि ऑप्शन में सी राइट आंसर आते हैं। अगला है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी क्या है? आप सभी को पता होंगे ये दक्षिण भारत है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है यहाँ पे आपको अंडमान निकोबार द्वीप समूह देखने के लिए मिलेंगे। इसकी राजधानी कहाँ पे है? पोर्ट ब्लेयर, यानी कि ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। जो भी ऑप्शन में सी को टिक करें बिल्कुल राइट आंसर रहेंगे। अगर क्वेश्चन यहाँ से आपसे से पूछ लिया जाए कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस खाड़ी में है, तो ध्यान रखिएगा बंगाल की खाड़ी में स्थित है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य एक तटीय राज्य नहीं है? इनमें से कौन सा भारतीय राज्य जो है कि तटीय राज्य नहीं है? जैसे कि ये भाग देखिएगा तो ये क्या है आपका तटीय भाग है, यानी कि समुद्र से लगा हुआ भाग है। तो इसमें कौन सा राज्य जो है कि फ्रेंड वो तटीय भाग नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे तेलंगाना, ध्यान रखिएगा तेलंगाना तटीय राज्य नहीं है, जबकि ये क्या है लैंड लॉक राज्य है, यानी कि स्थलबद्ध राज्य है। चारों साइड ये स्थल से बंधा हुआ है, ना कि समुद्री तट से लगा हुआ है। जबकि महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गुजरात ये सभी क्या है तटीय भाग है। ये आपका गुजरात है, यहाँ पे जो है कि फ्रेंड ये क्या आपका महाराष्ट्र का भाग है और आपका जो है कि तमिलनाडु का ये क्षेत्र है आपका, तमिलनाडु का ये क्षेत्र है आपका। जबकि यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे तेलंगाना है और इधर आंध्र प्रदेश है। अगला है 2025 विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए मेजबान शहर के रूप में किस शहर को चुना गया है? 2025 में तो मेजबान शहर के रूप में जो चुना गया है वो टोक्यो। टोक्यो कहाँ है? जापान में है। जापान की राजधानी है टोक्यो, तो टोक्यो को चुना गया है। अगला है सत्रह सौ सत्तावन में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी? कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी सत्रह सौ सत्तावन में? क्वेश्चन नंबर दस के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे फ्रेंड। प्लासी का युद्ध हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी, सत्रह सौ सत्तावन में। और बक्सर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था। प्लासी कहाँ पे है? ये पश्चिम बंगाल में है। और बक्सर कहाँ है? बिहार में है। अगला है रबी मौसम कब होता है? रबी फसल कौन कौन सा होता है? जैसे गेहूं हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, ये सभी क्या है? रबी फसल है। यानी कि दलहन का जितना भी है वो रबी फसल के अंतर्गत आता है। तो रबी फसल कब बोया जाता है? अक्टूबर से अप्रैल तक चलता है, यानी अक्टूबर में बोया जाता है और अप्रैल में इसे काट लिया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, जैव विविधता से क्वेश्चन है। जैव विविधता जिसे हॉट स्पॉट भी कहा जाता है, ये शब्द किसने गढ़ा?
तो सी राइट आंसर है नॉर्मन मायर्स के द्वारा दिया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, हैदराबाद में चार मीनार किसने बनवाया था? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे। चार मीनार कहाँ पे है? चार मीनार कहाँ पे है? हैदराबाद में। लाल किला कहाँ पे है? दिल्ली में है और आगरा दोनों में, ध्यान रखिएगा आप सभी। उसके बाद जो है कि कुतुब मीनार कहाँ पे है? दिल्ली में है। जामा मस्जिद कहाँ पे है? दिल्ली में है। ढाई दिन झोपड़ा नामक मस्जिद कहाँ पे है? अजमेर में है। तो हैदराबाद में चार मीनार किसने बनवाया? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, ये जो बनवाया गया था कुली कुतुब शाह के द्वारा बनवाया गया था। ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। जो भी ऑप्शन में बी को टिक करे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला है, बीबी का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? बीबी का मकबरा ये औरंगजेब की पत्नी का मकबरा है, बीबी का मकबरा, जो कि औरंगाबाद में है और ये औरंगजेब के द्वारा बनवाया गया था, यानी ऑप्शन में बी इसका करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे फ्रेंड आप सभी। क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन देखिए क्या बन रहे, ग्राम सभा के सदस्य वयस्क होने चाहिए, इसका मतलब है कि उन्हें निम्न आयु वर्ग का होना चाहिए। तो कम से कम जो है कि इसका निम्न आयु वर्ग जो होना चाहिए वो कितना, अठारह वर्ष या उससे अधिक होना चाहिए अगर ग्राम सभा के सदस्य को वयस्क होना है। तो ऑप्शन में ए इसका करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी? दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पीवी सिंधु। ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में सी राइट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के परीक्षण या संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? यह पारित किया गया था फ्रेंड उन्नीस सौ छियासी में, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर रहेंगे। जो भी ऑप्शन में डी को टिक करे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, आंसर को मैच कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कार्डम पहाड़ियों को निम्नलिखित में से किस किस श्रृंखला के रूप में जाना जाता है? तो ये पश्चिमी घाट श्रृंखला के रूप में जाना जाता है कार्डम पहाड़ियों को, ध्यान रखिएगा आप सभी। Option number D correct answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, अल-बरूनी का किताब उल हिंद निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखा गया था? आप सभी को बताऊंगे फ्रेंड, अल-बरूनी जो है महमूद गजनवी के साथ में भारत आया हुआ था। इसने एक किताब की रचना की थी जिसका नाम था किताब उल हिंद। ये जो लिखा गया था वो किस भाषा में लिखा गया था? सबसे पहले अल-बरूनी अरब वासी था, इसीलिए वो अरबी भाषा में लिखा था, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला है, हॉर्नबिल महोत्सव को अपने क्षेत्र में सभी त्योहारों का त्यौहार के रूप में भी जाना जाता है, ये कहाँ मनाया जाता है? हॉर्नबिल महोत्सव तो देखिए हॉर्नबिल महोत्सव जो मनाया जाता है फ्रेंड, ये नागालैंड में मनाया जाता है। बी करेक्ट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के विभाजन के बाद किस वायसराय को भारत का गवर्नर जनरल चुना गया? देखिए जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो उस समय जो वायसराय हुआ करता था, पर जैसे ही देश आज़ाद हो गया, भारत और पाकिस्तान का विभाजन होने के बाद देश आज़ाद हो गया, तब जो है कि स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल चुना गया था, जो कि लॉर्ड माउंटबेटन था। ध्यान रखिएगा आप सभी। जब तक देश आज़ाद नहीं हुआ था तब तक लॉर्ड माउंटबेटन क्या था, वो वायसराय के पद पर था। जैसे ही देश आज़ाद हुआ और भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया, उसके बाद वायसराय का पद खत्म होकर क्या हो गया, गवर्नर जनरल का पद आया, और जो कि स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन बना। तो ऑप्शन में ए राइट आंसर होती है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है? अगर सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश की बात किया जाए तो लक्षद्वीप है, ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। ये देखिएगा तो ये क्या है, भारत का आपका तटीय भाग है। ये पोर्शन जो है यहाँ पर लक्षद्वीप स्थित है, जो कि अरब खाड़ी में है, और इधर क्या है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। इसमें कुल 36 द्वीप है, ध्यान रखिएगा लक्षद्वीप में। तो ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य को किस वर्ष में भारत के संविधान में जोड़ा गया? आप सभी को पता होना चाहिए फ्रेंड कि मौलिक कर्तव्य जो है संविधान के भाग चार में है, ध्यान रखिएगा चार को में, चार को में रखा गया इसे, और अनुच्छेद इक्यावन को में रखा गया है, को कह लीजिए या एक कह लीजिए, लिया गया है रूस देश के संविधान से, ध्यान रखिएगा आप सभी। और ये जो जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। तो याद रखिएगा बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था संविधान में। अगला है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार 2001 से 11 के लिए भारत की दशकीय वृद्धि दर लगभग डैश है, यानी कि 2001 से लेकर 2011 में जो जनसंख्या में वृद्धि हुआ है दशकीय वृद्धि, वो कितना हुआ है लमसम 17.64% हुआ है। जो भी ऑप्शन बी को टिक करें आंसर को मैच कर लीजिएगा। हो सकता है डाटा वेरी करे, आगे या पीछे भी हो सकता है पॉइंट में, पर एक्चुअल यही होगा आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन मौलिक अधिकार का हिस्सा नहीं है? फ्रेंड आपसे को बताना चाहिए मौलिक अधिकार जो है 12 से लेकर 35 तक में मौलिक अधिकार है, यानी कि अनुच्छेद 12 से 35 मौलिक अधिकार है। और मौलिक अधिकार जो है संविधान के भाग तीन में है, ध्यान रखिएगा आप सभी, संविधान के भाग तीन में है मौलिक अधिकार, लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए देश के संविधान से।
और नहीं है हिस्सा तो उनचालीस नहीं होगा, क्योंकि 12 से 35 तक ही मौलिक अधिकार है, तो उनचालीस नहीं होगा, उनचालीस क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। आंसर इसका सही होगा ऑप्शन नंबर डी उनचालीस। उनचालीस जो है कि मौलिक अधिकार का हिस्सा नहीं है, जबकि उन्नीस, उनतीस और बत्तीस ये सभी मौलिक अधिकार का हिस्सा है। यानी 12 से लेके 35 तक जितने भी अनुच्छेद है सभी मौलिक अधिकार का हिस्सा है। क्लियर है? यानी इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी करेक्ट आंसर होगा। जो भी ऑप्शन नंबर डी को टिक करे बिल्कुल राइट आंसर है। अगला है ओजोन परत, जिसे सी एफ सी एस भी कहा जाता है, बचाने के लिए बनाई गई अंतर्राष्ट्रीय संधि कौन सी है? तो ये संधि जो बनाई गई है कौन सी है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संधि बनाई गई है। ऑप्शन में बी राइट आंसर है। अगला है करो या मरो का नारा गांधी जी के द्वारा डैश दिया गया, ये कब दिया गया था? देखिए अगर डेट पूछा जाए तो 1942 में दिया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी, 1942 में अगर डेट पूछे दिया गया था, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया गया था करो या मरो का नारा। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में ही शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रबी फसलों का एक युग्म है? अक्टूबर से लेकर अप्रैल तक जो है ये रबी फसल का समय है और इसमें गेहूं, सरसों ये सभी क्या है आपका रबी फसल है। धान मटर नहीं होगा, मटर हो जाएगा फिर आपका रबी फसल। धान क्या है वो खरीफ फसल है आपका। मक्का भी क्या है खरीफ फसल है, मक्का। अगला है भारत में पंचायती राज प्रणाली किसके तहत निर्धारित की गई है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से हो जाएंगे राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत निर्धारित की गई है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर रहेंगे। देखिए राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात किया जाए तो अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में बताता है, ध्यान रखिएगा। संविधान के भाग चार में है ये, संविधान के भाग चार में है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है। कोणार्क का सूर्य मंदिर डैश के लोकप्रिय नाम से भी जाना जाता है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, चार ऑप्शन में आपको अपना आंसर बताना है। कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उड़ीसा में, ये इसका लोकप्रिय नाम जो है वो क्या है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो चलिए आज कितना है, आज के इस टेस्ट पेपर में कुल थर्टी क्वेश्चन था। आप सभी कितने क्वेश्चन सही कर पाए नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। फिर वीडियो को लाइक करके आपसे शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों में।